हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत है हमारे चैनल AD'S GK MANTRA पर। तो आज हम लोग क्या करेंगे, आज हम लोग indian polity कॉन्स्टिट्यूशन से जो प्रीवियस क्वेश्चंस है, ठीक है, जो SSC cgl SSC के सभी एग्जाम में आए थे, तो वो उसके पूरा यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट है, जो बार बार एग्जाम में आए, तो उसके ऊपर क्वेश्चन हम इस सेशन में बनाए। तो इस बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है सेशन, ज़रूर देखिएगा क्योंकि सामने ही SSC cgl and CHSL होने वाला है, एमटीएस भी नोटिफिकेशन निकलेगा, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सेशन, तो ज़रूर देखिएगा एंड पहले ही एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो फर्स्ट क्वेश्चन है who is the guardian of the fundamental rights enumerated in the Indian constitution, ठीक है। तो क्या बोलते हैं इसको, हमारे जो गार्जियन होते हैं फंडामेंटल राइट्स का, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन होते हैं, तो आंसर क्या होगा, यहाँ पर दिया हुआ है कौन से साल में, तो इस ये पूरा जितने क्वेश्चन है उसके सभी दिया हुआ है कौन से कौन से साल में ये क्वेश्चंस आया है एग्जाम में, ठीक है। तो ये बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। चलिए, तो आंसर क्या होगा, आंसर होगा सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number two, what can be the maximum interval between two sessions of the parliament. Parliament के सेशन के दो सेशन के अंदर कितना गैप होना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, कितना गैप, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देख सकते हैं कितने साल आया, तो आंसर क्या होगा, आंसर होगा सिक्स मंथ्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो question number three, to become a member of Rajya Sabha the person should at least how many years of old, कितने साल, न्यूनतम कितने साल की ज़रूरत होता है राज्यसभा के मेंबर बनने के लिए। तो क्या होगा, राज्यसभा जो अपर हाउस होते हैं पार्लियामेंट में, तो उसके लिए कितने साल की ज़रूरत होती है, ये थर्टी इयर्स की ज़रूरत होती है न्यूनतम, ठीक है। ज़रूर याद रखना, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए, Which of the following committees recommended the inclusion of the fundamental duties? तो कौन से ऐसे कमेटी है, तो कौन होगा, तो आंसर होगा स्वर्ण सिंह कमेटी, ठीक है, Swaran Singh committee. Next, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number five, Which of the following words was inserted in the preamble by the 42nd Amendment of the Indian Constitution? तो तो कौन सा ऐसा वर्ड जो इंसर्ट किया गया है प्रियम्बल से, तो 42nd अमेंडमेंट के तहत जो कौन से 1976 में हुआ है, ठीक है। तो तो कौन सा होगा, तो कौन सा वर्ड है? आंसर होगा option B, that is the integrity. Okay, next preamble से ये सब क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। चलिए तो next question, question number six, which of the following is not a fundamental right? यहाँ पर ऐसा कौन सा है जो फंडामेंटल राइट नहीं है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्या होगा? तो आंसर होगा right to property. Right to property अभी फंडामेंटल राइट्स के अंदर नहीं आते, ये आते कब? 300 ए में आते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है? The directive principles of state policy, that's called the DPSP. DPSP short में बोलते हैं इसको। तो कहाँ से बोरो किया गया है, कौन से कॉन्स्टिट्यूशन से बोरो किया गया इसको? तो आंसर क्या होगा? तो आंसर होगा इसको आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया, ठीक है। आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन बोल सकते हैं या बोल सकते हैं कि आयरलैंड कंट्री से लिया गया, ठीक है। ऐसे ही आते हैं क्वेश्चन। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट क्या बोल रहा है? Which amendment of the Indian Constitution that inserted two words, socialist and secular, in the preamble? तो कौन से अमेंडमेंट के तहत हुआ है, इंसर्ट हुआ है दो word socialist and secular preamble में? तो ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के तहत हुआ है, ठीक है। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के तहत हुआ है एंड ये कब हुआ है? 1976 में, ठीक है। ऐसे साल भी पूछ लेता है, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many fundamental duties are included in the Indian constitution. हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कितने सारे फंडामेंटल ड्यूटीज है अभी? अभी क्या है, इलेवन फंडामेंटल ड्यूटीज है। पहले थे टेन और जो इलेवन नंबर ऐड हुआ था, इलेवन नंबर कब ऐड हुआ था? 2002, जो एटी सिक्स अमेंडमेंट के तहत वो ऐड हुआ था, ठीक है। अभी इलेवन हो गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन क्या बोल रहा है? Who among the following decides if the particular bill is money bill or not? अगर कोई बिल मनी बिल है और नहीं है तो वो कौन डिसाइड करता है, ठीक है।
उसका हक होता है किसके ऊपर? ये स्पीकर ऑफ लोकसभा के, ठीक है, स्पीकर ऑफ लोकसभा के ऊपर होता है, ठीक है। चलिए next question, question number 11, what is the minimum age required to be the president of India? हमारे प्रेसिडेंट बनने के लिए, इंडिया के जो प्रेसिडेंट बनने के लिए न्यूनतम कितने साल की ज़रूरत होता है? तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा 35 इयर्स, ठीक है, 35 इयर्स न्यूनतम ज़रूरत होता है प्रेसिडेंट बनने के लिए, ठीक है। चलिए question number 12, who was the first woman speaker of Lok Sabha? Lok Sabha में जो पहले महिला स्पीकर बने थे, जो कौन बने थे? तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा मीरा कुमार, ओके, मीरा कुमार बने थे। चलिए next question, question number 13, Which of the following articles of the Indian Constitution that includes the procedure of the impeachment of the President? तो प्रेसिडेंट के इम्पीचमेंट के बारे में जो क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं ऐसे घुमा फिरा के, ठीक है, ये क्वेश्चन सीपीओ में आया, फिर ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चंस बहुत से एग्जाम में आए थे, ठीक है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बहुत। तो इम्पीचमेंट तो कौन से आर्टिकल के तहत हुआ है ये? तो आर्टिकल नंबर 61, ठीक है, आर्टिकल नंबर 61 के तहत हुआ है, ठीक है। चलिए next question, question number 14, Who among the following was the first politician to become the chief minister of a state and the prime minister of India? तो ऐसे कौन, कौन से फर्स्ट पॉलिटिशियन से जो बने थे चीफ मिनिस्टर स्टेट भी थे and prime minister of India भी थे, तो कौन होगा? तो आंसर होगा चौधरी चरण सिंह, ठीक है। तो कब? 1979 से 1980 तक, ठीक है। तो आंसर होगा चौधरी चरण सिंह। चलिए next question number 15, how many members are there in the public accounts committee? Public accounts committee में कितने सारे मेंबर्स होते हैं, कितना होगा? तो आंसर होगा 22 मेंबर्स, ठीक है। तो 22 मेंबर्स कैसे होते हैं, कैसे 22 मेंबर्स होते हैं? तो 7 होते हैं राज्यसभा से एंड लोकसभा से 15, ठीक है।
राज्यसभा से सात होते हैं एंड लोकसभा से फिफ्टीन होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है who administer the oath of the office of the president, ठीक है। हमारे जो प्रेसिडेंट के जो ओथ सेशन होते हैं उसमें कौन एडमिनिस्टर करते हैं इसको? हमारे जो चीफ जस्टिस होते हैं, ठीक है, इंडिया के सीजीआई जो होते हैं, तो वही करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventeen, which of the following articles of the Indian constitution of Indian constitution is associated with the election of the president of India? तो कौन से ऐसे आर्टिकल है जिसमें इलेक्शन होता है प्रेसिडेंट का, तो कौन से आर्टिकल के तहत ही होता है? तो आर्टिकल नंबर क्या होगा? आर्टिकल नंबर 54, ठीक है, आर्टिकल नंबर 54। प्रेसिडेंट का जो होता है 52 से 57 तक ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है, ये प्रेसिडेंट के ऊपर होता है एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये, ठीक है। 52 से 57 तक जितने सारे होते हैं, ठीक है, इलेक्शन, तब ऑफिस ऑफ मैनर्स, री इलेक्शंस, कौन सा हमारे स्टेट में हमारे जो हाईएस्ट पोस्ट है, तो इसमें ये से ये 52 से 57 तक क्वेश्चंस आते हैं, 61 तो आते ही है, ठीक है, इम्पीचमेंट का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चले जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 क्या बोले, who among the following was appointed as the first deputy speaker of Lok Sabha? Lok Sabha के फर्स्ट डेप्यूटी स्पीकर कौन थे? तो आंसर क्या होगा? M Ananthasayanam Ayyangar, that's called the M A Ayyangar, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फर्स्ट कौन बने जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है सभी, ठीक है। तो next question, question number 19, which of the following articles of the Indian constitution that deals with the fundamental duties? Fundamental duties से रिलेटेड डील करते हैं, ऐसे कौन सा आर्टिकल है, कौन से आर्टिकल में फंडामेंटल ड्यूटी आते हैं? तो आर्टिकल नंबर क्या होगा? आर्टिकल नंबर 51A, ठीक है, आर्टिकल नंबर 51A। अगर पार्ट पूछेगा तो पार्ट क्या होगा? तो पार्ट होगा 4A, ठीक है। चलिए next question, question number 20, in case of the death of the president and the vice president of India who acts as the president of India? तो कौन इसको जिम्मा को संभालते हैं जो प्रेसिडेंट के जिम्मा होते? तो आंसर क्या होगा? अगर प्रेसिडेंट भी नहीं रहेंगे एंड वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं रहेंगे ऑफिस से, तो कौन बनेगा प्रेसिडेंट, कौन एक्ट करेगा?
तो कौन होगा? आंसर होगा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कह सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे एक बार ही हुआ था, तो कौन थे वो? तो चीफ जस्टिस थे तभी जस्टिस हिदायतुल्ला, ठीक है। वो क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो जस्टिस हिदायतुल्ला थे ऐसे फर्स्ट थे, ठीक है। चलिए next question number 21, which one of the following is issued by the court in case of the illegal detention of a person? Illegal detention of a person ऐसे जब केस होते हैं तो इसका कौन से रिलेटेड होते हैं, कौन से इश्यूज रिलेटेड होते हैं? तो कौन सा होगा? ये रीट्स होते हैं, ठीक है, पांचों तरह के रीट्स होते हैं। तो इसमें कौन आता है ये? तो आंसर होगा हेबियस कॉर्पस, ठीक है। That's mean that to have the body. Next next question क्या है? Question number 22, in case of president wishes to resign whom he is to address his resignation letter. तो किसके पास रेजिग्नेशन जमा करते हैं प्रेसिडेंट? तो आंसर क्या होगा? ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। तो क्या होगा? वाइस प्रेसिडेंट के पास करता है, ठीक है। चलिए next question number 23, nomination of Rajya Sabha members by the president was taken from which country's constitution? कौन से कंट्री से कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया ये? राज्यसभा के जो मेंबर्स होते हैं उसको नॉमिनेशन करता है जो प्रेसिडेंट, तो इसे कौन से कंट्री का ये कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है? तो आंसर क्या होगा? लिया गया है आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन और आयरलैंड कंट्री से, ठीक है। चलिए question number 24, the concept of the concurrent list in Indian constitution is borrowed from which country's constitution? जो कंकरेंट लिस्ट है, तो कंकरेंट लिस्ट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का इस कॉन्सेप्ट को कौन से कंट्रीज के कॉन्स्टिट्यूशन से बोरो किया गया है? तो आंसर क्या होगा? तो आंसर होगा ये ऑस्ट्रेलिया से बोरो किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जाते हैं, question number 25, which one of the following upper house of the Indian parliament? हमारे इंडियन पार्लियामेंट का जो अपर हाउस होता है, तो कौन सा अपर हाउस होता है? हमारे दोनों हाउस है, एक अपर हाउस एक लोअर हाउस। तो अपर हाउस कौन सा होगा? अपर हाउस होगा ये राज्यसभा, ठीक है। एंड लोकसभा क्या होगा? ये लोअर हाउस होगा, ठीक है। लोकसभा को लोअर हाउस बोला जाता है, ठीक है, और हाउस ऑफ पीपल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं, question number 26, the Indian parliament should meet at least how many times? ठीक है, एटलीस्ट कितने बार इन अ ईयर होगा, ठीक है, इसको लिख लीजिए ना, एक साल में ठीक है, इन अ ईयर। तो एक साल में कितने बार मीट करना ज़रूरी होता है? तो क्या होगा आंसर, क्या होगा आंसर? दो बार, ठीक है, two times. Next next question, question number twenty seven. अगर अभी तक देख चुके हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना, अगर चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब बटन को ज़रूर दबाइएगा, ठीक है, एंड वो रेड बटन को दबा दीजिएगा क्योंकि जब भी हम वीडियो डालें आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत ही पहुंच जाएगा, ठीक है, तो आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो चलिए, आपका एक लाइक बहुत ही इंपॉर्टेंट है हम लोगों के लिए, ठीक है, चलिए एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन क्या बोल रहा है। Who summons the joint sitting of the both house of the Indian Parliament? तो इंडियन पार्लियामेंट का जो जॉइंट सीटिंग होता है, ठीक है, वो कौन समन करता है? वो करता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने, ठीक है, प्रेसिडेंट, हमारे जो प्रेसिडेंट होते हैं उसके पास ये पावर होता है, ठीक है। चलिए next, the freedom fighter Sucheta Kripalani become the first women minister of which state? कौन से स्टेट के फर्स्ट वोमेन चीफ मिनिस्टर बने थे, ठीक है, तो पहले चीफ मिनिस्टर भी थे and first women chief minister भी थे, तो कौन होगा आंसर, क्या होगा? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश, ठीक है, पहले महिला चीफ मिनिस्टर बने थे, ठीक है, उत्तर प्रदेश से। Next question number twenty nine, who was the first election commissioner of India? हमारे जो फर्स्ट इलेक्शन कमिश्नर बने थे तो कौन थे फर्स्ट पहले? तो फर्स्ट इलेक्शन कमिश्नर थे, आंसर क्या होगा? सुकुमार सेन, ठीक है। ये पहले जो जो चीज़ है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर तो इसे C G L M T S का दिया हुआ है, पर ये बहुत सारे एग्जाम में भी पूछे गए, ठीक है। चलिए next, who holds the office of law law office in India, highest law office जो, ठीक है, तो कौन होगा, कौन होल्ड करता है? तो इंडिया के हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं तो कौन होगा? वो अटॉर्नी जनरल होता है, ठीक है, उसको बोला जाता है, अटॉर्नी जनरल को बोला क्या जाता है कि लॉ ऑफिसर ऑफ इंडिया, ठीक है। Next next question, when was the first general election to the Lok Sabha held? General election कब हुए first? Very very important question है, ठीक है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कौन से कौन से तारीख में हुआ ये, कौन से डेट में हुआ है? तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा 1951 से 1952, ठीक है। इस, इस टाइम पीरियड में हुआ था first general election to the Lok Sabha, ठीक है। चलिए question number 32, Which of the following articles of Indian Constitution that provides for the appointment of a finance commission? जो finance commission appoint होता है तो कौन से आर्टिकल के तहत ये finance commission appoint होता है? तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा आर्टिकल 280, ठीक है, आर्टिकल 280, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। चलिए next question number 33, the जज of the Supreme Court retire at the age of which year? कौन से ईयर में जो सुप्रीम कोर्ट के जज है जो रिटायर कर सकते हैं, ठीक है, रिटायर करने का टाइम क्या है, तो कौन से आंसर करेक्ट होगा यहाँ पर? तो 65 इयर्स होगा, ठीक है, ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चले जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 34 क्या बोल रहे हैं? Which Constitution Amendment Act of India that reduces the voting age from 21 years to 18 years, ठीक है, कौन से कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत ये हमारे जो वोटिंग एज है, ठीक है, जो 21 से 18 तक कर दिया गया था, ठीक है, ये कब हुआ था? ये राजीव गांधी के टाइम पे हुआ था, ठीक है, 1980s में हुआ था ये, ठीक है। तो कौन से, तो क्या होगा ये सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट, ठीक है, सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट के तहत ये हुआ है, ठीक है। चलिए तो next question, question number 35, which article of the Indian Constitution that provides for the institution of Panchayati Raj? तो पंचायती राज जो इंस्टीट्यूशन होते हैं तो उसमें कौन से आर्टिकल में ये बिलोंग करता है, ठीक है, तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा आर्टिकल 40, ठीक है, पंचायती राज बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है, पंचायती राज तो आर्टिकल 40 आंसर होगा, ठीक है। चलिए next question, question number 36, Which of the following amendments is also known as the mini constitution of India? तो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है कौन से, कौन से अमेंडमेंट को बोला जाता है ये? ये बोला जाता है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट को बोला जाता है, जो 1976 में आए थे, ठीक है।
इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, ठीक है। इसमें सेकुलर इंटीग्रिटी ये एडेड हुआ था प्रियम्बल में, ठीक है। चलिए next question number 37, Which article of the Indian Constitution that did Dr. B.R. Ambedkar term as a heart and soul of the Indian Constitution? ठीक है, बी आर अंबेडकर ने इसको टर्म किया था heart and soul of Indian Constitution. तो कौन से, कौन से आर्टिकल को, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आता है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आता है। तो कौन सा आर्टिकल को, ये फंडामेंटल राइट्स में आता है ये आर्टिकल, ठीक है, तो आर्टिकल नंबर 32 को बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये। Next, which schedule of Indian Constitution was added by 73rd Amendment Act? ठीक है, कौन सा शेड्यूल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का ऐड किया गया 73rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत? तो आंसर क्या होगा, कौन सा शेड्यूल होगा? शेड्यूल होगा इलेवेंथ नंबर शेड्यूल, ठीक है, ये पंचायत राज के अंदर आते हैं, ठीक है। ये शेड्यूल कितने सारे शेड्यूल्स होते हैं हमारे, टोटल 12 शेड्यूल्स होते हैं, तो इसमें 11 नंबर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, 12 नंबर पूछेगा तो municipal corporation. Next question number 39 क्या है? When was the Indian national flag adopted? हमारे जो इंडियन नेशनल फ्लैग है उसको कौन से साल में, कौन से तारीख में इसको हमारे फ्लैग को अडॉप्ट किया गया था? तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई 1947 को, ठीक है। अगर पूछेगा तो इसको कौन डिजाइन किया है हमारे नेशनल फ्लैग को, तो आंसर क्या होगा? नेशनल फ्लैग को डिजाइन कौन किया है? तो आप लोग इस क्वेश्चंस का आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा, ठीक है। हमारे नेशनल फ्लैग को कौन डिज़ाइन किया हुआ है, ठीक है, किसने डिज़ाइन किया है, ठीक है, इसको आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आप लोग, ठीक है, आपके लिए क्वेश्चन ही है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं, question number 40, When was the national anthem adopted in his Hindi version? Hindi version में कब हुआ था नेशनल एंथम? तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी 1950 में, ठीक है, twenty fourth of January 1950 answer होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो 40 इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है, ठीक है, जो ssc में पूछे गए प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ज़रूर ये 40 क्वेश्चन आप लोग ध्यान से देखिएगा, ठीक है। एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अगर अच्छा लगे तो एक लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है। कमेंट में आप लोगों का इनपुट ज़रूर बताएगा, आप लोग क्या चाहते हैं, कैसा हो रहा है सेशन, अच्छा लग रहा है कि नहीं, सभी आप लोग।